नमस्ते दोस्तों, तो आज हम बनाएंगे namkin chura. ये चूड़ा इतना ज़बरदस्त लगता है खाने में, बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट लगता है और बहुत ही कम समय में बन जाता है। और इसका ये ख़ास बात है जो आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना के लंबे समय के लिए स्टोर कर सकते हैं, बहुत ही कुरकुरी सी रहता है, बिल्कुल ख़राब नहीं होता। तो चलिए बिना देरी करते फटाफट से शुरुआत करते हैं। तो बिना वीडियो को स्किप किए पूरा देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त ये बनने वाला है। स्पेशली शाम के नाश्ते के लिए चाय के साथ ले सकते हैं। आप कहीं जा रहे हैं घूमने के लिए तो यात्रा के लिए भी बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि हम जब भी गांव जाते हैं तो मैं इसी तरीके से चूड़ा बना के लेके जाती हूँ, बहुत ही बढ़िया बनता है। तो आप चलिए फटाफट से हम बना लेते हैं। जिसके लिए देखिए हमने आधे के जी चूड़ा लिया है, यानी कि पोहा। और इसे देखिए कितना पतला वाला हमारा पोहा है, बहुत ही पतला वाला। और कढ़ाई में डाल के उसके बाद हमने गैस को ऑन कर लिया। इसे हमें क्या करना है, भूनना नहीं, हल्का सा इसका जो मॉइस्ट है ना वो निकल जाए, थोड़ा क्रंची हो जाए, इसके लिए हमें थोड़ा सा इसे हम भूनना है। तो देखिए दो हमने दो छोले लिए, इससे हम अच्छे से इसे उलट पुलट करके हल्का सा एकदम मीडियम फ्लेम पे इसे हमें भूनना है। अगर भूनना नहीं चाहते हैं तो इसके अलावा अगर आपके इधर धूप है, मतलब धूप है, तो आप थोड़ा टाइम धूप में रख दीजिए, एकदम तुरंत से ये पतला से कोई प्लेट में आप पतले से इसे फैला दीजिए और ढक के इसके थोड़ा सा धूप लगा दीजिए तो एकदम कुरकुरी से हो जाएगा। बस फटाफट से हमारा काम हो जाएगा अगर टाइम है तो, और नहीं तो झटपट से बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से बना लीजिए, बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो देखिए तीन से चार मिनट मुझे ये है अच्छे से कुरकुरे हो जाते हैं। तो हम इसे बड़े से बॉल में निकालना है। तो देखिए हमने एक बड़े से बॉल ले लिया, इसमें हमें ट्रांसफ़र कर देना है। ये देखिए कितना कुरकुरी है, दबाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा इसका आवाज़ आता है और टूट भी जाता है। तो इसे हमें ठंडा होने देते हैं, साइड में रखते हैं। चलिए हम नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। तो देखिए जो चूड़ा का बारीक वाला है ना वो निकाल दीजिएगा। तो देखिए थोड़ा बहुत था तो हमारा कढ़ाई में चिपक गया है। उसके बाद हमने दो बड़े चम्मच तेल ले लिया है और गैस को हमने चालू कर दिया। और देखिए बहुत ही धीमा आंच रखा है और इसे हमने डाल दिया अभी मूंगफली। तो गैस को मीडियम रख दीजिए और मूंगफली को हमें भूनना है। तो जो जो हम सामग्री बता रहे हैं उसमें अगर आप जो नहीं है वो स्किप कर सकते हैं, एक्स्ट्रा भी आप ऐड कर सकते हैं, आपके मनपसंद कोई भी ले सकते हैं। तो ये देखिए इसे हमें क्या करना है, पीनट को अच्छे से भूनना है, रोस्ट करना है। इसे कंटिन्यू मीडियम फ्लेम पे चलाते हैं। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। तो चलिए इसे हम फटाफट से निकाल लेते हैं। तो हम इसे देखिए निकाल रहे हैं, अच्छे से हम सभी को निकाल लेते हैं और डायरेक्टली हम पोहा में ही डालते जाते हैं। हमें अलग से कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, हम सेम उसी में डालेंगे। और देखिए फिर से हमने ले लिया एक कटोरी, हमने ये सूखा हुआ नारियल है, भून सूखा हुआ खोपड़ा आता है ना नारियल, उसे हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया। सेम कर एक कटोरिया तो आप जो मेज़रमेंट है उससे बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। इसे भी हम निकाल लेते हैं, देखिए, और डायरेक्टली हम पोहा में डाल देते हैं। तो सभी चीज़ को हम क्या करेंगे, भून लेंगे। तो देखिए हमारा चना है और ये चना को भी हम इसमें डाल के हल्का सा भूनेंगे। चना भूनने में टाइम नहीं लगेगा, हल्का सा भूनेंगे। अगर दो फाड़ा वाला चना है वो भी ले सकते हैं। ये देखिए हमारा अक्खा वाला ही चना है और ये देखिए बस डालते ही ये फटाक से तुरंत कलर चेंज हो जाता है। तो हम इसे क्या करते हैं, इसे भी निकाल के डायरेक्टली हम पोहा में डाल देते हैं। इतना ये ज़बरदस्त लगता है फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब लगता है। तो आप ज़रूर बनाइएगा, स्पेशली आप बना के लंबे समय के लिए स्टोर कर सकते हैं और शाम की चाय में ले सकते हैं। कहीं रास्ते पे घूमने जा रहे हैं, कहीं सफ़र जा रहे हैं, गाँव जा रहे हैं, किधर भी जा रहे हैं, तो ये बना के आप अच्छे से पैक करके लेके जाए, जिससे इसमें हवा ना लगे और बहुत ही बढ़िया ये क्रंची रहे। तो इस तरीके से आप ले भी सकते हैं। उसके बाद फिर से हमने आधे कटोरी किशमिश ले लिया, तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इसके लिए हमने आधे कटोरी किशमिश लिया। किशमिश को देखिए अच्छे से भूनना है, ये भूनने के बाद कितना फुला फुला हो जाता है, एकदम अंगूर के जैसा हो जाता है। और फिर जैसे ही थोड़ा टाइम तेल में से निकालने के बाद ये सुकड़ जाता है। उसके बाद हमने ये देखिए मकई का चिप्स ले लिया, कॉर्न का चिप्स, तो इसे भी हम डाल देते हैं तेल में और इसे भी फ्राई करते हैं। ये हमारा सौ ग्राम है, हमने सौ ग्राम लाया था तो पूरा हम इसमें ऐड कर दिए। तो इसे भी हम क्या करते हैं, फ्राई कर लेते हैं तेल में। तो तेल हमारा थोड़ा कम हो गया था तो फिर से हमने तेल थोड़ा सा डाल दिया और वापस हम इसे फ्राई कर देते हैं। तो तेल गरम रखिएगा, ये ये भूनने टाइम पे आपको गैस को जो है हाई रखना है, मीडियम नहीं करना है, नहीं तो ये जो है एकदम ये हो जाएगा, अच्छे से फूलेगा नहीं। तो गर्म रहेगा तेल तो डालते ही फटाक से देखिए कितना अच्छा ये फूल गया। तो सभी चीज़ हम जितना भी है सभी निकाल लिया और देखिए डायरेक्टली हमने डाल दिया है पोहा में। तो चलिए अभी हम लास्ट में ये देखिए हमारा जो है लहसुन, तो आप लहसुन चाहे तो डाल सकते नहीं तो स्किप कर सकते। तो हमने लहसुन का क्या किया, हल्का हल्का सा दबा दिया है, ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का सा दबा दिया। इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है ये चूरा में। तो आप चाहे तो डाल सकते हैं और नहीं खाते तो कोई बात नहीं, स्किप कर सकते हैं। तो इसे भी हम हल्का सा भून के इसमें डाल दें। तो चलिए अभी हम जो है मसाला तैयार कर लेते हैं। तो जिसके लिए देखिए गैस को एकदम धीमा रखिएगा। दो चम्मच हम इसमें अक्खा वाला धनिया डाल देते हैं। इस सब के आपको दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं और डायरेक्टली भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच हमने जीरा डाल दिया, खाने वाला जो चम्मच रहता है उसी चम्मच से हमने लिया है। और साथ में ही एक चम्मच हमने सौंफ डाल दिया। और इस सब का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है ये चूड़ा में। और साथ में ही हम क्या करेंगे, एक चम्मच राई डाल देते हैं। तो आपके पास काला वाला राई हो तो डाल सकते हो, तो मेरे पास अभी ख़त्म था तो इसके लिए हमने येलो वाला ही राई डाल दिया। और उसके बाद ढेरों सारा हमने डाल दिया करी पत्ते, मतलब पंद्रह से बीस हमने करी पत्ता डाल दिया और डाल के मिक्स कर लिया। और साथ में हम डाल दिए पाँच से छः हरी मिर्च कटा हुआ, इस तरीके से बारीक बारीक कट करके इसमें डाल दीजिएगा, एकदम लंबा लंबा स्लाइस में। और इसे सभी चीज़ को हमें हल्का सा भूनना है, ज़्यादा नहीं, हल्का सा जब भून जाए और तेल काफ़ी गर्म है उसको बाद हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ़ कर देंगे। तो ये देखिए हमारा जो है ये सभी चीज़ अभी अच्छे से भुन चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, बाकी का मसाला ऐड करेंगे। इसके लिए हम गैस को बंद कर देंगे, उसके बाद मसाला डालेंगे। गैस चालू मत रखिएगा, नहीं तो मसाला जो है आपका जल जाएगा। तो ये अभी तेल काफ़ी गर्म है, तो इसमें ही हम क्या किए, एक चम्मच स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए, हल्दी हाफ टी स्पून मतलब छोटे चम्मच से आधा चम्मच हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च, चाट मसाला हमने डाल दिया, चटपटा लगता है बहुत ही। काले काला नमक, स्पेशली काला नमक ज़रूर डालिएगा, बहुत ही बढ़िया लगता है। और थोड़ी सी हमने डाल दिया इसमें चीनी, इसका इतना चटपटा सा मीठा, हल्का मीठा हल्का खट्टा, बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आता है। तो आप सभी चीज़ डालिएगा, आप अपने हिसाब से मसाला कम भी कर सकते, सिर्फ हल्दी भी और नमक से भी बना सकते हैं। और हमने ये थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए सारे मसाला डाल दिए थोड़ा सा। अब बहुत ही बढ़िया मतलब मसाला जो है हमारा अच्छे से भुन गया। तो चलिए अभी हम जो है मकई का चिप्स जो था उस वो ऊपर था तो हम उसे नीचा कर दिए, क्योंकि वो डालेंगे मसाला तो सभी जो उसमें ही चिपक जाएगा। तो इसके लिए हमें इसमें चूरा में डालना है। तो देखिए पोहा में तो हम उसे उलट पुलट करके नीचे डाल दिया, उसके ऊपर हमने ये मसाला डाल दिया। तो मसाला जो है हाथ से ही आपको मिक्स करना है, हाथ से मिक्स करेंगे तो बहुत ही बढ़िया ये मिक्स होएगा। आपको चम्मच या करछी का कोई चीज़ का मदद नहीं कर लेना है और हाथ से ही आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है, हल्के हाथ से, दबाते हुए नहीं, नहीं तो ये बहुत ही कुरकुरे है, टूट जाएगा। तो हल्के हाथ से, और अभी मसाला भी है काफ़ी गर्म है, देखिए हम ऐसे करके हल्का हल्का से मिक्स कर रहे हैं। तो देखिए तो हम जो है चूड़ा और मसाला को मिक्स कर लिया और देखिए कितना ज़बरदस्त कलरफुल चटपटी सी हमारा ये चूड़ा लग रहा है, देखते ही किसी को भी मुंह में पानी आ जाए। तो आई हो आज का जो हमारा चूड़ा का रेसिपी आपको पसंद आया होगा फ्रेंड्स। अगर पसंद आता तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अगर हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाजू में जो बेल आइकन उसे क्लिक करना ना भूलिए, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। और ये देखिए हम एक प्लेट में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं और एयर टाइट कंटेनर जार में आप इसे लंबे समय के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और शाम के
शाम के चाय के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और चटपटी ये चिवड़ा लगता है। तो देखिए आप कहीं जा रहे हैं सफ़र के लिए तो आप पैक करके ले जा सकते हैं या तो किसी को पार्सल भी कर सकते हैं बना के। बहुत ही बहुत ही मतलब बहुत ही ये चटपटी टेस्टी सभी को पसंद आने वाला ये चिवड़ा है। तो आई हो हमारा जो चिवड़ा का रेसिपी है आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ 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 अगर पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलिए। चलिए इसी तरीके से मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, thank you so much हमारे वीडियो देखने के लिए।